Hello friends, welcome back to my channel. तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस चैनल पर, जहां पर हम सीखते हैं क्रोशिया से रिलेटेड ऑल इन डिज़ाइन। तो चलिए देखते हैं कि आज मैं कौन सा डिज़ाइन बना रही हूं, जो कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा वैसे। लेकिन इससे पहले वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स आपको बता दूं, अगर आप मेरे वीडियो पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें एंड वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें। और अगर कुछ भी डाउट होता है, अगर मेरा समझाना अच्छा लगता है या फिर नहीं लगता है तो कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर किया करें। तो फ्रेंड्स चलते हैं वीडियो शुरू करते हैं। तो मैं ये ऊन ले लूँगी और इसका नॉट लगा लूँगी इस तरह से। छोटा सा मैजिक रिंग बना लेंगे और क्रोशिया हुक को उसमें डालेंगे। और अब हम इस मैजिक रिंग में तीन चेन ले लेंगे, एक, दो, तीन। तीन चेन लेने के बाद देखिए हमने इसमें तीन चेन ले ली है। और तीन चेन लेने के बाद इसमें हमको चौदह डबल क्रोशिया हमको इसमें चाहिए हैं। तो एक हमारी ये चेन हो गई है और हम तेरह डबल क्रोशिया इसमें इस तरह से बनाकर रेडी कर लेंगे। तो फ्रेंड्स मैं इतना बनाती हूँ, फिर दिखाती हूँ आपको। तो देखिए फ्रेंड्स हम अपने राउंड के एंड में हैं। इसमें मैंने चौदह डबल क्रोशिया बनाकर रेडी कर लिए हैं। और अब ये जो धागा है इसको खींच देंगे तो ये टाइटली एक छोटा सर्कल बन जाएगा। और जहाँ पे हमने तीन चेन ली थी वहाँ पे इसको स्लिप स्टिच के साथ में स्लिप स्टिच कर देना है। तो देखिए मैंने इसको यहाँ पे स्लिप स्टिच कर दिया है। और अब इस सर्कल के ऊपर हम तीन चेन ले लेंगे, एक, दो, तीन। तीन चेन लेने के बाद सेम हुक में से हम एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो यहाँ पे हमारे सेम होल में से दो डबल क्रोशिया काउंट हो जाएंगे। इस नेक्स्ट चेन के होल में से हम दो बार डबल क्रोशिया बना लेंगे और उसके नेक्स्ट में से भी दो बार डबल क्रोशिया बना लेंगे। इसी तरह से हर चेन के होल में से हमको दो दो बार डबल क्रोशिया बना लेना है और अपना सर्कल पूरा कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स हम अपने राउंड के एंड में हैं और इसमें हमारे अट्ठाईस डबल क्रोशिया बनकर रेडी हुए हैं। और अब हमने जहाँ पे चेन ली थी तीन, वहाँ जाके इसको स्लिप स्टिच के साथ में स्लिप स्टिच कर देंगे और धागे को कट कर देंगे। यहाँ पर मैं दूसरा ऊन लगाऊंगी।
और अब हम यहाँ पे ये येलो कलर लगाएंगे। फ्रेंड्स ये टू लेयर में ले रही हूँ मैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पतला ऊन है, ये वाले ऊन के बराबर नहीं है, इसलिए मैं डबल ले रही हूँ। आपके दोनों ऊन ऊन सेम हो तो आप मत लेना। तो इसका मैं नॉट लगा लूँगी और क्रोशिया हुक को यहाँ से डाल के इसको यहाँ पे ज्वाइंट कर लेंगे। देखिए इसको मैंने यहाँ पे ज्वाइंट कर लिया है। अब यहाँ पे हम तीन चेन ले लेंगे, एक दो तीन। तीन चेन लेने के बाद अब हम सेम होल में से एक डबल क्रोशिया बना लेंगे इस तरह से। तो यहाँ पर हमारे दो डबल क्रोशिया काउंट में हो जाएंगे, एक चेन एक डबल क्रोशिया, और नेक्स्ट चेन में से एक डबल क्रोशिया ले लेंगे हम और उसके नेक्स्ट में अब दो बार बनाएंगे। इसी तरह से हम अपना राउंड कंप्लीट कर लेंगे। पहले हमको एक बनाना है, फिर दो बनाना है। पहले एक हॉल में से हमको एक डबल क्रोशिया बनाना है, नेक्स्ट हॉल में से दो बनाना है। इसी तरह से हम अपना राउंड कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हम अपने राउंड के एंड में हैं और यहाँ पर हमने हर दूसरे हॉल में जाके दो बार डबल क्रोशिया बनाया है। देखिए पहले एक बनाया, पहले दो बनाए, फिर एक बनाया, फिर दूसरे हॉल में जाके हमने दो बार बनाया। अब हम यहाँ पे जहाँ हमने तीन चेन ली थी इसको यहाँ पे स्लिप स्टिच के साथ स्टिच कर देंगे इस तरह से, और यहाँ पे ऊन को अब हम कट कर देंगे। तो देखिए मैंने ऊन को काट दिया है और अब हम वाइट कलर का ऊन लेंगे और यहाँ पे इसको ज्वाइंट कर लेंगे। नॉट लगाऊंगी मैं इस तरह से। नॉट लगाने के बाद क्रोशिया हुक को चैन के हॉल में डालेंगे यहाँ से और यहाँ से फंदा डालेंगे और इस तरह से निकाल लेंगे। और यहाँ ज्वाइंट करने के बाद अब हम पांच चेन ले लेंगे, एक दो तीन चार पाँच। पाँच चेन लेने के बाद अब हम यहाँ पे एक चेन स्किप करेंगे ये वाली, और नेक्स्ट चेन के हॉल में से एक डबल क्रोशिया हम बना लेंगे। यहाँ पे एक बना लिया मैंने और अब यहाँ पे हम दो चेन ले लेंगे, एक दो। दो चेन लेने के बाद एक दो, एक चेन स्किप करेंगे, दूसरी चेन के हॉल में से हम एक डबल क्रोशिया यहाँ पे बना लेंगे। और एक डबल क्रोशिया बनाने के बाद हम फिर से दो चेन लेंगे, एक दो, दो चेन लेने के बाद एक चेन स्किप करेंगे, दूसरी चेन, चेन के हॉल में से हम इसको क्रोशिया हुक को डालेंगे और यहाँ पे एक डबल क्रोशिया यहाँ पे बना लेंगे हम और फिर से दो चेन ले लेंगे। इसी तरह से हम अपना राउंड कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हम अपने राउंड के एंड में हैं और यहाँ पे लास्ट में हम दो चेन ले लेंगे। दो चेन लेने के बाद जहाँ पे हमने ये चेन ली थी पाँच की, तो यहाँ जहाँ हमारी तीसरी चेन होती है वहाँ पे इसको ले जाके हमको स्लिप स्टिच के साथ में स्लिप स्टिच कर देना है इस तरह से। देखिए अब हम इसके ऊपर चार चेन ले लेंगे, एक दो तीन चार। चार चेन लेने के बाद अब हम इस हॉल में से हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए एक बार निकाला और ये जो हमारे दो फंदे हैं इनको हम अभी भर के रखेंगे और फिर से हम इसी हॉ इसी हॉल में से हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए दो फंदे निकाले और ये अब हमारे तीन हो गए हैं, तो अब ये तीनों को हम साथ में निकाल देंगे इस तरह से। अब हम तीन चेन ले लेंगे, एक दो तीन। तीन चेन लेने के बाद नेक्स्ट हॉल में से, सॉरी फ्रेंड्स वो मेरे बेबी ने पटक दिया था, तो यहाँ पे अब हम इस साइड वाले में हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे तीन बार। देखिए मैंने एक बार हाफ डबल क्रोशिया बनाया, ये हमारा एक चेन का फंदा है और एक हाफ डबल क्रोशिया का फंदा है, तो ये दो हो गए। और नेक्स्ट उसी में से है, उसी हॉल में से हम एक बार और डालेंगे और एक हाफ डबल क्रोशिया और बना लेंगे, तो ये हमारे तीन फंदे हो गए। यहाँ हमको तीन हाफ डबल क्रोशिया चाहिए, तो हम एक बार और बना लेंगे और ये अब हमारे चार फंदे हो गए और चारों को साथ में निकाल देंगे। और फिर से अब हम एक दो तीन चेन ले लेंगे और नेक्स्ट चेन के हॉल में से तीन बार हाफ डबल क्रोशिया बनाना है इस तरह से। एक बनाया मैंने, ये दो और ये तीन। फंदे हमको भर के रखना है, लास्ट में निकालना है सारे। तो देखिए हमारे चार फंदे हो गए, चारों को साथ में निकाल दिया। फिर से तीन चेन ले लेंगे और नेक्स्ट चेन के हॉल में से इसी प्रोसेस से हमको अपना सारा राउंड जो है कंप्लीट कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, हम अपने राउंड के एंड में हैं और यहाँ पे हम तीन चेन ले लेंगे इस तरह से, और जहाँ हमने ये चेन बनाई थी यहाँ इसको स्लिप स्टिच के साथ में स्लिप स्टिच कर देंगे और यहाँ पर अब हम येलो कलर का ऊन लगा लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैं ये येलो कलर का ऊन लगा लूँगी यहीं से।
और अब यहाँ पे हम चार चेन ले लेंगे, एक, दो, तीन, चार। चार चेन लेने के बाद उसी हॉल में से हम एक डबल क्रोशिया ले लेंगे इस तरह से। कि मैंने एक डबल क्रोशिया ले लिया है। और अब डबल क्रोशिया बनाने के बाद हम इस वाले में जहां हमने डबल क्रोशिया बनाया है इसमें से हम आठ बार क्रोशिया हुक को इस तरह से भर के रखेंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। इस तरह से मैंने आठ बार भर लिया है। और अब हम एक बार हम जहाँ पे हमने ये डबल क्रोशिया बनाया था उस हॉल में से जाके एक बार हम उसमें से भर लेंगे इस तरह से। तो एक हमारा यहाँ हो गया देखिए। और अब हम ये निकाल देंगे सारे इस तरह से। और अब हम यहीं से नेक्स्ट डिज़ाइन पे आ जाएंगे और यहाँ पर जो ये पहली चेन दिख रही है उसमें क्रोशिया हुक को डालेंगे और यहाँ इसको यहाँ पे ला के इसको स्लिप स्टिच कर देंगे इस तरह से। तो ये ऐसे बन जाएगा। और यहीं पे हम चार चेन ले लेंगे, एक, दो, तीन, चार। चार चेन लेने के बाद इसी हॉल में अब हम एक डबल क्रोशिया बना लेंगे, एक, दो। डबल क्रोशिया बनाने के बाद अब हम इसी हुक में से आठ बार क्रोशिया हुक को भरेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और एक बार हम यहाँ, यहाँ से भर लेंगे जहाँ हमने ये डबल क्रोशिया और चेन बनाया है इसमें इस तरह से, और सारे फिर साथ में निकाल देंगे। इस तरह से सारे फंदे एक साथ में निकाल देना है। और नेक्स्ट वाले डिज़ाइन पर आ जाना है जहां हमने ये पहला डबल क्रोशिया बनाया था उसी के ऊपर के हॉल में से हमको क्रोशिया हुक को डालना है और यहाँ पे लाके इसको स्लिप स्टिच के साथ में स्लिप स्टिच कर देना है। तो देखिए इस तरह से हमारा जो डिज़ाइन है बनता हुआ चला जाएगा। अब इसी के ऊपर हम चार चेन ले लेंगे, एक, दो, तीन, चार। चार चेन लेने के बाद उसी हॉल में से हम एक डबल क्रोशिया बना लेंगे, एक, दो। और यहाँ पे अब हम क्रोशिया हुक को भरेंगे आठ बार। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और आठवीं बार हम जिस हॉल में हमने डबल क्रोशिया और चेन ली है उसी हॉल में से जाके हम आठवीं बार इसमें भर लेंगे और सारे फंदे साथ में इस तरह से निकाल देंगे। और फंदे निकालने के बाद नेक्स्ट डिज़ाइन पर आ जाएंगे हम यहाँ पर। और जहाँ ये पहला हमारा डबल क्रोशिया है उसके ऊपर वाला जो हॉल है उसमें लाके इसको हमको स्लिप स्टिच से स्लिप स्टिच कर देना है और इसी के ऊपर चार चेन ले लेना है और इसी के साथ में एक डबल क्रोशिया बना लेना है और इसी तरह से हमें अपना सारा राउंड कंप्लीट कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, हम अपने राउंड के एंड में हैं और यहाँ पे हमने जी लास्ट कली थी जो बना ली है और यहाँ पे जहाँ हमने स्टार्टिंग की थी वहाँ पे लाके इसको स्लिप स्टिच के साथ स्टिच कर देना है और ये वाला राउंड अब हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। और उनको अब हम कर देंगे यहाँ पे कट। इस तरह से स्लिप स्टिच करने के बाद उनको काट देंगे। और यहाँ पे मैंने पीछे देखिए मैंने वाइट कलर काटा नहीं था क्योंकि यहीं से अब हमको चैन उठाना है तो हम यहीं से चैन उठा लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इस धागे को अब हम कट नहीं करेंगे, यहीं से हमने ये वाइट धागा भी नहीं काटा था तो यहीं से इसको ज्वाइंट कर लेंगे इस तरह से स्लिप स्टिच के साथ में। और यहाँ पे अब हम पांच चेन ले लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच चेन लेने के बाद यहाँ पे जहाँ हमने ये सारी बनाया है यहाँ से इसी हॉल में जाके इसको स्लिप स्टिच के साथ में स्टिच कर देना है इस तरह से। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये जो चेन है बना ली है और इसको इस तरह से इस पे चढ़ा देंगे इस तरह से, तो ये राउंड का शेप ले लेगी। और यहीं से हम पांच चेन फिर से बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच चेन बनाने के बाद उसी हॉल में आके यहाँ पे हमको इसको स्लिप स्टिच कर देना है। बस सिंपली इसी तरह से हमको पांच चेन लेते जाना है और स्लिप स्टिच करते जाना है और चेन को इस पे से इस तरह से चढ़ाते जाना है इस तरह से। तो ये जो हमारा डिज़ाइन है बनकर रेडी हो जाएगा। एक, दो, तीन, चार, पाँच।
और यहाँ पे लाके हमको इसको स्लिप स्टिच कर देना है। इस तरह से स्लिप स्टिच किया और इसी के ऊपर एक, दो, तीन, चार, पाँच चेन ले ली और फिर से यहाँ पे स्लिप स्टिच कर दिया और इस चेन को इस तरह से इस डिज़ाइन पर इस तरह से चढ़ाते जाना है। तो इस तरह से मैं अपना राउंड कंप्लीट कर लूँगी, फिर दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, हम अपनी राउंड के एंड में हैं और यहाँ पे हमने फाइव चेन बना ली है और यहाँ लाके इसको स्लिप स्टिच से स्लिप स्टिच कर देंगे और यहाँ हमारी ये जो डिज़ाइन है कम्प्लीटली पूरी बन जाती है। और इस डिज़ाइन से आप लड्डू गोपाल का ड्रेस और थाली पोस का ड्रेस आसानी से बना सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे ज़रूर बताएं अगर आपको पसंद आया है तो। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सपोर्ट माय चैनल, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.